आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Choose the correct set of bond formation where elimination of water is involved. पूछा गया है कि इन तीनों बॉन्ड्स में से कौन से बॉन्ड फॉर्मेशन में एलिमिनेशन ऑफ वाटर जो है वो दिखाई देता है। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो पहला है जो Ester bond फॉर्म होता है, और Ester bond का अगर बात करें तो ये एक ऐसा बॉन्ड होता है जहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड का क्या होता है कि बॉन्ड फॉर्मेशन पाया जाता है, और यहाँ का बॉन्ड जो है वो आर सी ओ आर और यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ का दिखाई देता है, जो कि हमारा सी डबल ओ एच के हिसाब से हम लोग जानते हैं। और यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि वाटर मॉलिक्यूल जो है वो एलिमिनेशन में नहीं दिखाई देता है। नेक्स्ट अगर बात करें Ester bond के बाद जो कि यहाँ पे Peptide bond दिया गया है, तो Peptide बॉन्ड्स में भी बेसिकली जो बॉन्ड फॉर्मेशन होते हैं, यहाँ पे भी बॉन्ड फॉर्मेशन जो होते हैं वो बिटवीन टू अमाइनो एसिड्स दिखाई देते हैं, और टू अमाइनो एसिड्स के बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन होने वाले बॉन्ड को ही Peptide bond कहते हैं। जहाँ पे क्या होता है कि सी ओ एन एच कंस्टिट्यूशन दिखाई देता है और यहाँ पे भी कोई वाटर मॉलिक्यूल रिलीज नहीं होता है। लेकिन थर्ड वाले का बात करें जो कि यहाँ पे Glycosidic bond है या फिर Glycosidic linkage है, तो Glycosidic linkage एक लौता ऐसा लिंकेज है जहाँ पे क्या होता है कि दो मोनोमर्स जो है वो क्या होते हैं कि एक साथ कनेक्ट करते हैं, और दो मोनोमर्स कनेक्ट होने की वजह से ही क्या होता है कि इनके बीच में कोवैलेंट लिंकेज पाया जाता है, और यही दो, दो मोनोमर्स लिंक करते हैं तो यहाँ पे एक जो वाटर मॉलिक्यूल है वो रिलीज या फिर आउट दिखाई देता है। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि सिर्फ Glycosidic linkage ही ऐसा लिंकेज है जहाँ पे एलिमिनेशन ऑफ वाटर जो है वो इंटैक्टली दिखाई देता है। तो इसी हिसाब से हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, जो कि ओनली सी बोला गया है, और उसी को हम लोग यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।